जै मातादी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जै मातादी जरूर लिखें माता रानी सबका कल्यान करेंगी दोस्तों आज हम सुनेंगे इस वीडियो के माध्यम से जीवित पुत्री का या जिसे जीतिया के नाम से जानते है जिवित पुत्री का ब्रत की कथा क्या है जीतिया ब्रत करने के बाद पूजा के बाद ब्रत की कथा का स्रवन अवस्य करना चाहिए जीवित पुत्री का ब्रत मताएं संतान की लंबी आयू के लिए रखती है इस ब्रत के बारे में मानिता है कि इस ब्रत से संतान की उपर से सं कर टल जाता है आश्विन मा के क्रिस्न पक्ष की सप्तमी तिथी को माताएं जीगनी के पत्तों पर सर्सों की खली और सर्सों का तेल रहकर जीतिया ब्रत का संकल्प लेती है और इस तेल खली को बच्चों के सिर पर लगाती है मानते हैं इसे संतान निरोग रहता है और पुत्री का ब्रत की कथा पंधर्वो के राजकुमार का नाम जीवुत वाहन था वह बड़े उदार और परोपकारी थे जीवुत वाहन के पिता ने ब्रिधा वस्था में बान प्रस्थ आस्रम में जाते समय इनको राज सिंगहासन पर बैठाया किन्तों इनका मन जीमुत बाहन काफी आगे चले गये तब उन्हें एक बृधा बिलाब करते हुए देखे इनके पूछने पर बृधा ने रोते हुए बताया मैं नाग वंस की स्त्री हूँ और मुझे एक ही पुत्र है पक्षी राज गरूर के समक्ष नागों ने उन्हें प्रती दिन भक्षन ये तु एक नाग सौपने की परतिग्या की हुई है आज मेरे पुत्र संख चूड की बली का दिन है जीमुत बाहन ने बृधा को अस्वस्त करते हुए कहा डरो मत मैं तुहारे पुत्र के प्रानों की रक्षा करूँगा आज उसके बजाय मैं स्वैम अपने आपको उसके लाल कपड़े में ढख कर बंद सीला पर लेटूंगा इतना कहकर जीमुत बाहन ने संख चूड के हाथ से लाल कपड़ा ले लिया और वे उसे लपेट कर गरूर की बली देने के लिए चुने हुई बंद सीला पर लेट गया नियत समय पर गरूर आये और लाल कपड़े में जीमुत वाहन को पंजे में दवोच कर पहाड के उपर जाकर बैठ गया। अपने चंगोल में गिरफतारी प्रानी की आँख में आसू और मुह में आह निकलता न देहकर गरूर जी बड़े आश्चर्ज में पड़ गया। उन्होंने जीमुत वाहन से उनका परिचे चाहरा किस्षा कर सुनाया। गरूर जी उनकी बहादूरी और दूसरी प्रान की रक्षा करने में स्वयम का बलीदान देने की हिम्मत से बहुत प्रभावित हुए। प्रसन होकर गरूर जीउने उनको जीवन दान दे दिया, तथा नागों की बली नह लेने का बरदान भी दे दिया इस परकार जीवित पुत्र की पुझाय की प्रथा, होगे सब्सें उमीद करती हूँ कि ओमेद करते हूं आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक और करें और मेरे इस घरेलुखवर चैनल को सब्सक्राइब करें thanks